दोस्तों आज हम सीखेंगे WhatsApp में Last Seen Freeze कैसे करते हैं बिना किसी ऐप के। आप ऑफिशियल WhatsApp में मैसेज को पढ़ सकते हैं, मैसेज का रिप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका जो Last Seen है वो पुराना ही दिखाई देगा, Last Seen Freeze हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, दोनों में से कोई भी तरीका आप यूज कर सकते हैं अपने WhatsApp पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे दो मोबाइल है मेरे पास। अब इस मोबाइल का जो WhatsApp है इसका Last Seen यहाँ पर दिखाई दे रहा है दो बजकर नौ मिनट, जबकि टाइम हो रहा है तीन बजकर इकतीस मिनट। तो यहाँ पर Last Seen अभी पुराना दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ पर मैसेज करता हूँ इस मोबाइल पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज आ जाएगा। मैसेज यहाँ पर आ गया। अब इस मैसेज को पढ़ने के लिए हमें WhatsApp को ओपन नहीं करना है, दूसरी वाली जो ट्रिक है उसके अंदर आप WhatsApp को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, डीपी नाम वगैरह दिखाई देगा, मैसेज में क्या लिखा है वो भी आपको दिखाई देगा, यानी कि आपको पता चल जाएगा WhatsApp पर आपको किसने मैसेज किया है। अब मैसेज का रिप्लाई अगर आपको करना है तो आपको यहाँ पर रिप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, आपको रिप्लाई पर क्लिक करना है और अपने मैसेज का रिप्लाई यहाँ पर टाइप करना है और ये वाले तीर के बटन पर क्लिक करना है, तो सामने वाले को मैसेज चला जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज आ गया और यहाँ पर आप देखेंगे Last Seen Freeze ही है, पुराना ही Last Seen दिखाई दे रहा है। अब इसी तरह से WhatsApp पर आप चैट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं फिर से कोई मैसेज टाइप कर देता हूं। मैसेज को मैंने टाइप करके सेंड किया, मैसेज यहाँ पर आ गया। नोटिफिकेशन पैनल को मैंने ओपन किया, रिप्लाई पर क्लिक किया। अब यहीं से हम मैसेज का रिप्लाई कर देते हैं। सामने वाले को मैसेज आ गया और यहाँ पर मेरा Last Seen पुराना ही दिखाई दे रहा है, यानी कि Last Seen Freeze हो गया है। ये था हमारा पहला तरीका। अब मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूं। आपको क्या करना है, मैसेज सेंड करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं मैसेज सेंड कर देता हूँ, मैसेज यहाँ पर आ गया। अब आपको WhatsApp पर मैसेज आ गया है। मैसेज को दोस्तों पढ़ने के लिए आपको क्या करना है, नेट को बंद कर देना है। नेट बंद कर दीजिए अपने फोन में और WhatsApp को ओपन कीजिए। इसके बाद आपको चैट को ओपन कर लेना है। मैसेज यहाँ पर आपको मिल जाएगा, आप मैसेज को पढ़ लेंगे। मैसेज को पढ़ने के बाद आपको जो भी रिप्लाई करना है तो यहाँ से आप रिप्लाई कर दीजिए। इसके बाद आपको रिसेंट ऐप से WhatsApp को बंद करना है और नेट को ऑन कर देना है। तो आप देखेंगे आपका रिप्लाई चला जाएगा और आपका Last Seen Freeze ही रहेगा, पुराना ही Last Seen दिखाई देगा। आप देखेंगे मैसेज यहाँ पर आ गया और Last Seen पुराना ही दिखाई दे रहा है। अब सामने वाला मैसेज को रिसीव करेगा, पढ़ लेगा, वो आपको मैसेज करेगा वापस, मैसेज आपको आ जाएगा। मैसेज आने के बाद आपको अपने फोन में नेट को बंद करना है, WhatsApp को ओपन करना है, मैसेज को पढ़ लेना है और यहां से आप मैसेज का रिप्लाई कर देंगे। मैसेज का रिप्लाई करने के बाद रिसेंट ऐप से WhatsApp को बंद करना है और अपने फोन में नेट को ऑन कर लेना है। तो सामने वाले को रिप्लाई चला जाएगा आपका, लेकिन Last Seen पुराना ही दिखाई देगा, Last Seen Freeze ही रहेगा। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।